कोच जाओंगा, फान जाओंगा, मर जाओंगा, हच जाओंगा इन दोर के परदेशी पुरा इलाके में हाई वोल्टस ड्रामा देखने को मिला यहां नाबालिक लड़के से शादी करने के जित पर अड़ी प्रेमी का होडी के खंबे पर चड़ गई सोले पिक्चर में जैसे वीरू पाने की टंकी पर चड़ जाता है बसंती के लिए वैसे ही यह लड़की शादी न होने पर कूद कर जान देने की धंकी देने लगी लड़की को खंबे पर चड़ा देख, मौके पर लोगों की भीर चुट गई प्यार में कई लड़कों को हद पार करते देखा होगा लेकिन किसी लड़की का प्रेमी के लिए ड्रामा कम ही देखने को मिलता है ऐसा ही कुछ मद्रप्रदेश के इन दौर में देखा जहां परदेशी पुरा इलाके में कलगरभी वार देश शामिक यूथी ने जी एंट्री बोट पर चड़कर हंगामा किया करीब एक गंड़े तक चले इस हाई बोल्डस ड्रामे में लड़की ने कहा कि जब तक प्रेमी को नहीं बुलाओगे वो नीचे नहीं उतरने वाली करीब सारे साथ बजे परदेशी पुरा छेतर के MR4 इस से 30 फुट के जे एंट्री बोट पर यूथी चड़ गई थी प्रेमी से मिलने की बात कहते हुवे बोट के उपर ही बैट कर मोबाइल चलाती रही एक तरफा प्यार में यूथी ने प्रेमी शादी की बात की थी जिस पर यूवक के मना करने पर यूथी सड़क पर बने साइन बोट पर चड़ गई और हंगामा करने लगी इस अंगामी की दोरान इलाके में काफी धेर जबा हो गई थी इसके बाद पूलिस ने वहाँ पहुँच कर यूथी से नीचे उतरने को कहा जिस पर यूथी ने कहा कि जिस लड़के से वो प्यार करती है वो शादी के लिए मना कर रहा है जब तक लड़का शादी के लिए हाँ नहीं करता वह नीचे नहीं उतरेगी फिलाल 45 मिनट की कड़ी मसकत के बाद पूलिस लड़की को लेकर ठाने पहुँच गए यहाँ पर लड़की के घरवालों को भी भुला लिया गया इस दोरान लड़की की काउंसलिंग की गई पर देशी पुराथाना अत्यक्ष अश्वक पाटेदार ने बताया कि लड़की की उम्र भी ठारा वर्स है वनवालिक लड़के से प्रेम करती है और उससे शादी करने की चित पर अड़ी थी उसका कहना था कि घरवाले उसके शादी कहीं और कराना चाहते हैं लड़की को समझा कर उसके परिवार वालों के हवाले कर दिया गया है ग्रोरिपोर्ट आइपेन